नमस्ते, मैं सुर्जय लामा, मेट्रोलोजिस्ट भी मौसम केन्वे गांटक बटा बोली रहेगाचु अनि आज प्रसुद गर्ण गई रहेगाचु सब्ताहिक मौसम समिक्चारा, सिक्किम माते दुए अप्ताको लागी मौसम पुर्बानुमान। आज दिनार तीन फर्वार दुए अजर बाइस। रूप्रेखा, गता हटाको अवदिमा अलकन गरियेको महत्तोपुर्ण सिनप्टिक आवस्ता, सिक्किमा था भयको बर्षा को बितरन, था गरियेको जिल्ला अनुसर आवस्त बर्षा मिलिमिटर मा विबिने स्तान हरुमा वस्तविक मौसम अधिक्तम नियोतम ताप्मान र भर्षा, नियोतम ताप्मान को ग्राफिकल प्रतिमिधितो, आगा मिद्री हप्ता को लागी मौसम पुर्वानुमान, सिक्किम राज्य को लागी मौसम पुर्वानुमान बुलेटिन. महत्वपुर्ण सिनप्टिक अवस्तां मार्ण जमारी मा उत्तर पुर्वतर्फ लाग्यो याश्वर्यो फेरी तीज जमारी मा मध्या ट्रपोस्परिक वेस्ट्रेलिस्मा एवटा कुंडर थियो जर्शकु दूरी 5.8 km समुद इस्ता वंदा मा थि लगभक लंगिचूट 70 डिग्री इस्ट लेटिचूट 33 डिग्री 33 डिग्री नर्थ मारायो तेश्वची एक फब्रारी मा उत्तर कुर्वाती रशर्यो यस बाहे एक फब्रारी मा उत्तर दक्षिन मा कुंड थियो लगबक लंगिचूट 90 डिग्री इस्ट लेटिचूट 24 डिग्री नर्थ 1.5 र 3.1 किलोमेटर सनुनरी सका वंदा मा थि बीच मा जो द्वी फब्रारी मा लगबक लंगिचूट 93 डिग्री इस्ट लेटिचूट 24 डिग्री नर्थ मा सर्यो आउटलूक योटा ताजा कमजोड वेस्टर डिस्टरबेंस ले छब फब्रारी देखी पच्छिम हिमालायन छेत्रालाय असरगार्ने संबावनाचा तिन फेबरी द्वी अजर बाईश 03 यूटिशी शर्फेस चार्ट तिन फेबरी द्वी अजर बाईश 0 यूटिशी मा थिलो वाईव चार्ट भाग एक्रद्वी तिन फर्वारी द्वी अजर बाईश उपग्रा पिक्चर नियोतम तापमान 24 घंटा को परिवर्तन अधितम तापमान 24 घंटा को परिवर्तन सिक्किमा थावाय को बर्षा को बितरन थागरे को जिल्ला अनुसार आउसत बर्षा मिलिमिटर मा बिविन्न मौत्त पुनाय स्थान रुमा भयको वस्तविक मौसम गांटोक तादूं अनि पाक्यों को वस्तविक दैनिक नियोतम तापमान आगामी दुई हप्ता को लागी मौसम पुर्वानु मान फईलो सप्ता चार देखी दस फरवरिशं बन अनि दोस्रो सप्ता 11 देखी शत्र फरवरिशं पहिलो सप्ता बर्षा समन्य बंदा देशी उनेच, अधिक्तम ताप्मान समन्य बंदा कम्ती उनेच, और नियोतम ताप्मान पनी समन्य बंदा कम्ती उनेच दोश्रो सब्ता बर्षा सामन्य उने चा अनी अधिक्तम तापमान पनी सामन्य उने चा निवतम तापमान चाई सामन्य बंद कम्ती उने चा सिकिम राज्य को लागी पास दिन को मौसम पुर्वानमान बुलेटीन अर्कु सब्ता एक मौसम रिपोर्ट 10 फबरडी 2022 मा जादी गरीने चा धनेवाद